शिवा महापुरान की कथा करती है और गणीश चनीत्र पंश्वन कर रहे हैं और तल से चतुर्ती लग रही है जिसके घर में संपदा की कमी परती हो बिमारियां जादा पहल रही हो बहुत कश्ट्र हो महाराज बहुत जाता है करने का जिसा कि आप सभी जानते हैं स्रावण का सुब महीन चल रहा है जिसमें प्रतिक दिन सुब और महत्पूर्ण माना जाता है इस वीडियो में कुछ उपाय बताए गए हैं जो आप चतुर्ती के दिन कर सकती हैं चलिए पहले उपाय सुन लेते हैं उसके पहरे यदि ज्यादा दुखी हो माराज कोई काम नहीं बन रहा बहुत तकलीफ में हो तो शमी पत्र शमी की पत्ती जहां गणे जी का स्थान है वहां पर पांच शमी पत्र पांच समर्पित करें और संकर जी के उपर तीन समी पत्र समर्पित करें बहुत ध्यान देना पांच शमी पत्र जहां गणे जी का स्थाने शिविलिंग में वहां समर्पित करें, तीन शमी पत्र शिविलिंग के उपर समर्पित करें, एक शमी पत्र शंकर जी की चोखट पर लेफ्ट भाग में, जाते समय आपका उल्टा हाथ, जब मंदिल से निकलो तो उल्टे हाथ पर, लेफ्ट भाग म झां चंकर्जी की चोखट पर समरकित करेंं एक शमीपत्र और महराज, तीक का दिया, जहां लेफट भाग में आपने शमीपत्र रखा है, मंदर में ना दिया लगा कर, बाहर की और जहां समीपत्र रखा है, उसके ठीक साइड में, एक घीझा दिया लगादी जीजी का मौरध साल तक आपका व्यपार कितना चलता है हमको बताना जरूर गणेज जी महराज की चड़ीवी केवल एक दुर्वा और उस दुर्वा को दरवाजे की तहली पर छुला कर उस दुर्वा को अलमारी में अपनी तीजोरी में उसी दिन रगत जिस दिन लेकर आयो महराज कभी जी को समर्पित करी जाती है मात्र पांच कितनी आज के जमाने में लोग गठा बना कर चड़ा दें वो अपनी जगा पर पांच दुरुबा पंचम इंद्रियों को वश्मे करने के लिए और भगवान के पांच जो स्वरूप हैं उनको अपने भीतर उतारने के लिए पंच और दुरुबा में भी तीन गांच जब दुरुबा समर्पित करी जाती है तो उसमें नीचे दुरुबा की डंडी पर गांठ रहती हैं तीन छोटी छोटी गांठे होना चाहिए कितनी गांच पहला उपाय समपदा बैभव प्राप्त करने के लिए है बहुत कष्ट हो कोई कारे नहीं बन रहा हो तो आप यह उपाय कर सकते हैं इसमें आपको नो समी पत्र की आवशकता होगी साथी साथ एक घीका दिया नो समी पत्र कहां कहां समर्पित करना है यह गुरू जी ने बताया हुआ है आपको मयूर ध्वाज गनीश जी का नाम लेकर यह सभी कारिक करना है दूसरा उपाय आप कभी भी किसी भी समर्प कर सकते हैं लेकिन यदि चतुरती पर करें तो अती सोब है इसमें एक दुर्ब आप हमें कमेंट करकर पूछ सकते हैं ऐसे ही वीडियो देखनेवा सुनने के लिए हमारे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करें धन्यवाद